अब हम देखते हैं हमारा दूसरा लौह खनिज मैग्नीज। मैग्नीज जो है ये धारवाड़ युग की परतदार चट्टानों में हमको देखने को मिलता है और मैग्नीज का सबसे अधिक उपयोग लौह इस्पात उद्योग में किया जाता है, क्योंकि लोहे को लोहे को प्रगलन करने में या लोहे को गलाने के लिए मैग्नीज की आवश्यकता होती है। और इन सब के अतिरिक्त हम और इसके उपयोग देखते हैं कि इस्पात को कड़ा बनाने के लिए या जो भी रासायनिक उद्योग हैं, जैसे आपका कीटनाशक दवाइयों के प्रयोग के लिए या ब्लीचिंग पाउडर बनाने आदि सभी में भी मैग्नीज का प्रयोग जो है किया जाता है। अब हम देखते हैं इसमें सिलिका है, आपका चूना, फास्फोरस, इस टाइप की बहुत सारी अशुद्धियाँ मैग्नीज में मिलती हैं, तो इसे शोधन करने के बाद ही उपयोग में लाया जा सकता है। अब आ, हम ये देखते हैं कि भारत में आ, हमारे भारत में भंडारण के दृष्टिकोण से मैग्नीज का तीसरा स्थान है। यदि हम देखें कि भारत में मैग्नीज का कितना भंडारण है तो वो विश्व में उसका भंडारण के दृष्टिकोण में तीसरा स्थान है। अब आ, हमारे जितने भी राज्य हैं आ, उन सब में उनकी स्थिति देखने से पहले कि पहला स्थान किसका है, दूसरा स्थान किसका है, ये सब बात करने से पहले हम देखते हैं कि लौह इस्पात उद्योग में एक टन इस्पात बनाने के लिए जितने भी हमारे, अभी हमने बात की थी कि सर्वाधिक प्रयोग जो है वो लोहा इस्पात उद्योग में इसका किया जाता है प्रगलन के लिए या हम ये कहें कि इस्पात को कड़ा बनाने के लिए, तो इसकी मात्रा हम देखते हैं कि एक टन जब इस्पात का निर्माण किया जाता है तो उसके लिए लगभग छः किलोग्राम मैग्नीज की आवश्यकता होती है। अब हम राज्यों में बात करते हैं। सबसे पहला स्थान जो है वो ओडिशा का है भंडारण के दृष्टिकोण में, और पूरे भारत का लगभग 44% जो है वो ओडिशा में मैग्नीज का भंडार है। अब इसमें ये उत्पादकता के दृष्टिकोण से भी हम देखें तो उत्पादन में भी ओडिशा जो है वो सबसे धनी है, या हम कहें कि पहले नंबर पर है। और यहाँ किन किन स्थानों में ओडिशा के किन किन स्थानों में मैग्नीज का उत्पादन या खनन कार्य जो किया जाता है ये देखें तो इसमें प्रमुख रूप से है आपका आ, हम देख रहे हैं बोनई है, केंदुझर है, सुंदरगढ़ है, इसके साथ ही साथ कोरापुट है और कालाहांडी। ये जो है ये ओडिशा के प्रमुख उत्पादक मैग्नीज उत्पादक स्थान है या जिले हैं।
अब हम देखते हैं दूसरा स्थान कर्नाटक का है और यहाँ पर लगभग 22% जो है, अ, मैंगनीज के भंडार हमको देखने को मिलते हैं। मतलब पूरे भारत में मैंगनीज का जो भंडार है उसको हम 100% मान लें तो हमने देखा 44% हमें उड़ीसा में मिलता है और 22% के साथ कर्नाटक जो है वो दूसरे स्थान पर है। अब कर्नाटक में भी किन-किन स्थानों पर, अ, इसका उत्पादन कार्य किया जाता है या भंडार है, तो हम देखें धारवाड़ है, अ, बल्लारी में किया जाता है, चिकमंगलुरु है, अ, शिवमोगा और चित्रदुर्ग। ये आपके प्रमुख, अ, मैंगनीज के भंडारक क्षेत्र हैं। तीसरा स्थान हम देखते हैं आपका, अ, मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में लगभग 3% जो है वो मैंगनीज के भंडार मिलते हैं और, अ, यहाँ पर हमें बालाघाट में छिंदवाड़ा, सिवनी, अ, मंडला और जबलपुर जिलों में मैंगनीज के भंडार मिलते हैं। तीसरा स्थान मध्य प्रदेश का और यहाँ पर लगभग 13% मैंगनीज के भंडार मिलते हैं। चौथा स्थान है आपका महाराष्ट्र और यहाँ पर लगभग, अ, 8% मैंगनीज का भंडारण देखने को मिलता है। अब हम देखते हैं कि महाराष्ट्र के किन-किन क्षेत्रों में, अ, ये खनन कार्य मैंगनीज का किया जाता है, तो उसमें प्रमुख रूप से है नागपुर में, नागपुर के बाद, अ, भंडारा है, भंडारा, रत्नागिरी, ये जो है ये प्रमुख मैंगनीज के खनन कार्य यहाँ पर किए जाते हैं या मैंगनीज का भंडार देखने को मिलता है। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है कि रत्नागिरी में मैंगनीज के भंडार तो मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मैंगनीज मिलता है वो एकदम निम्न कोटि का हमें मिलता है। फिर नेक्स्ट है आपका पांचवा, अ, नंबर है राजस्थान का, और राजस्थान में हम देखेंगे कि आपके उदयपुर, बांसवाड़ा, उसके बाद है आपका, उम, झारखंड। हम राजस्थान में यदि बात कर रहे हैं तो सिर्फ आपका उदयपुर और बांसवाड़ा है। इन सब के अतिरिक्त भी मैंगनीज के जो, अ, कुछ गौण उत्पादक या गौण भंडार वाले जो हम क्षेत्र की बात करेंगे तो उसमें हम देखते हैं, अ, झारखंड है, यहाँ भी आपको, अ, प्रमुख रूप से मैंगनीज का, उम, थोड़ी बहुत अधिक मात्रा में हम कह सकते हैं कि भंडारण मिलेगा, और इसके साथ ही साथ तमिलनाडु, ये दो जो हैं वो अन्य उत्पादक राज्य हैं मैंगनीज के। अब ये तो हो गई लौह धातुओं के विषय में। अब हम अलौह खनिज की बात करेंगे जिनमें लोहे का अंश नहीं मिलता है, तो इसमें आपका प्रमुख है बॉक्साइट। बॉक्साइट जो है वो एक बहुत ही उपयोगी धातु है और हम सीधे रूप में इसे प्राप्त नहीं करते हैं। हाँ, बॉक्साइट जो है वो एक अयस्क है, हम कच्ची धातु कह सकते हैं, और इस अयस्क से हम एल्यूमिनियम को प्राप्त करते हैं। एल्यूमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट।
अब हमने देखा कि इसका प्रयोग चूँकि एल्यूमिनियम बनाने के लिए किया जाता है, तो जब हम इसके उपयोग या विशेषता की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यह एक बहुत ही हल्की और लचीली धातु है, इसीलिए हम इसे बहुत उपयोगी कह रहे हैं। अब चूँकि ये बहुत ही हल्की और लचीली धातु है, इसलिए हम देखते हैं कि इसका विद्युत उपकरणों के साथ-साथ बर्तनों को बनाने में भी जो है बहुत उपयोग किया जाता है महत्वपूर्ण रूप से। अब हम देखते हैं कि बहुत से उद्योगों में इसका प्रयोग तो किया ही जाता है क्योंकि ये हल्की है और साथ ही साथ लचीली है। अब हम ये बात करते हैं कि पूरे भारत में किन-किन राज्यों में हमें बॉक्साइट का वितरण देखने को मिलता है। बॉक्साइट आपको आ, ये जानना हमें ज़रूरी है कि किस युग की चट्टानों में देखने को मिलता है। हमने मैग्नीज में बात की थी कि वो हमें धारवाड़ चट्टानों में देखने को मिलता है, तो बॉक्साइट जो है वो आपके टर्शरी युग की चट्टानों में मिलता है। अब देखते हैं हम पहला स्थान इसमें भी जो है ये ओडिशा का है। हम जब राज्यों की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर तो ये प्रमुखता से पाए ही जाएँगे, लेकिन जब हम भारत के प्रमुख क्षेत्र देख रहे हैं तो प्रमुख रूप से ये प्रायद्वीपीय पठार और इसके साथ ही साथ वहाँ पर की दो जो तटीय क्षेत्र हैं और प्रायद्वीपीय पठारी क्षेत्र और वहाँ की पर्वत श्रेणियों में ये प्रमुखता से देखने को मिलते हैं। ओडिशा जो है इसका प्रथम स्थान है और हम यहाँ पर देखते हैं कि ओडिशा के कालाहांडी और इसके साथ ही साथ बोलनगीर और कोरापुट, यहाँ पर ओडिशा के इन क्षेत्रों में बॉक्साइट प्रमुखता से मिलती है। दूसरा नंबर है झारखंड। झारखंड के जो प्रमुख क्षेत्र हैं यहाँ पर सबसे अधिक मात्रा में ये लोहारडागा में मिलता है। किसका भंडारण? बॉक्साइट का। और लोहारडागा में सर्वाधिक है और इनके अतिरिक्त भी हम देखेंगे आपका रांची है, पलामू है और गुमला, ये जो क्षेत्र हैं यहाँ पर आ, हमें जो बॉक्साइट की आ, भंडारण कहें वो हमें आ, प्रमुख रूप से मिलता है। अब इसके बाद है आपका तीसरा स्थान छत्तीसगढ़ का है। तो छत्तीसगढ़ में हम देखते हैं जो बिलासपुर जिले में स्थित मैकल पहाड़ियाँ हैं या जो मैकल पहाड़ियों का क्षेत्र है यहाँ पर प्रमुख रूप से मिलता है। और इसके साथ ही साथ आपके सरगुजा जिले का जो पठारी क्षेत्र है और इन दोनों के साथ आपके दुर्ग और रायगढ़ जिले में भी हमें बॉक्साइट का जो भंडार है वो हमें देखने को मिलता है।
फिर महाराष्ट्र भी एक प्रमुख क्षेत्र है और महाराष्ट्र के हम देखेंगे यहाँ पर कोल्हापुर है, ठाणे है, रत्नागिरी है और साथ ही साथ सतारा और पुणे में भी हमें बॉक्साइट के भंडार मिलते हैं। गुजरात की जब हम बात करेंगे तो गुजरात में हम देखते हैं जामनगर, जूनागढ़ और भावनगर, ये प्रमुख क्षेत्र हैं गुजरात में बॉक्साइट उत्पादक जो क्षेत्र की हम बात करते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में भी हम देखते हैं कटनी है, जबलपुर, साथ ही साथ बालाघाट, और ये जो तीन हैं ये मध्य प्रदेश के प्रमुख बॉक्साइट उत्पादक क्षेत्र हैं। अब इन राज्यों के अतिरिक्त भी भारत में आपको कर्नाटक, तमिलनाडु और हमारे गोवा में बॉक्साइट के भंडार मिलते हैं। तो ये हो गया आपका अलौह खनिज, जिसमें प्रमुख रूप से बॉक्साइट का हमने अध्ययन किया। अब हम देखते हैं अलौह खनिज में ही जो दूसरा, दूसरी जो महत्वपूर्ण धातु है जिसकी हम बात करते हैं वो है आपका तांबा। तांबे से हम बहुत अच्छे से परिचित हैं क्योंकि ये बहुत प्राचीन समय से ही उपयोग में आता रहा है और तब हम इसे जो सिक्के बनाने हैं, औजार बनाने के लिए या बर्तन बनाने के लिए हम उपयोग करते थे। और प्राचीन काल में ही तांबे का जो इतना अधिक उपयोग किया जाता था तो इस सर्वाधिक उपयोग के कारण ही हम उस समय को ताम्र युग के नाम से भी जानते हैं। तो हम देखते हैं तांबे का उपयोग किस किस चीज़ में किया जाता है और कि इसकी क्या विशेषताएं हैं। तो तांबा जो है ये बिजली का उत्तम चालक है, साथ ही साथ इसमें जंग नहीं लगता है, ये इसकी दूसरी विशेषता है। और इसके साथ ही ये लचीला हो, लचीला भी होता है, काफ़ी लचीली धातु है ये, और इसे हम किसी भी धातु के साथ मिक्स कर सकते हैं, मिश्रण करके हम एक नई धातु जो है वो बना सकते हैं। और सोने से जैसा हम सभी परिचित हैं तो सोने में भी उसे कठोरता प्रदान करने के लिए तांबे का प्रयोग किया जाता है। हम सभी को मालूम है कि 24 कैरेट जो सोना है उससे हम किसी भी प्रकार के जेवर या आभूषण जो है निर्मित नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती है। तो इसे ठोस बनाने के लिए या कठोर करने के लिए इसमें तांबे का जो है प्रयोग किया जाता है। इसे मिक्स करके फिर आभूषण और जेवर जो है बनाए जाते हैं। तो ये इसकी एक अन्य विशेषता है।
आ, हमने पहले देखा कि प्राचीन समय में तांबे का जो प्रयोग था वो सिर्फ बर्तन बनाने के लिए या औजार बनाने के लिए और सिक्के बनाने में ही इसका बहुत अधिक प्रयोग किया जाता था। लेकिन वर्तमान समय में हम देखें तो आधुनिक युग में जो है इसका विद्युत उपकरणों में या विद्युत के जो तार हैं वो बनाने में जो है अधिक उपयोग किया जाता है। तो इसमें भी हम देखते हैं कि उत्पादन की जब हम बात करेंगे तो उत्पादन की दृष्टि से भारत में, भारत का विश्व में जो है आठवां स्थान है। अब हम देखते हैं, हमने बात की कि उत्पादन में विश्व में भारत का आठवां स्थान है और यहाँ पर तांबे के कुल अनुमानित जो भंडार हैं वो लगभग 105 करोड़ टन यहाँ पर हमें भंडार मिलते हैं। अब पहला स्थान हम देखते हैं, भारत के राज्यों की बात करेंगे तो तांबे के उत्पादन में पहला स्थान आपका झारखंड है और झारखंड के सिंहभूमि जिले में तांबे का उत्पादन किया जाता है। दूसरा नंबर जो है वो आपका आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश के नेल्लोर जिले में तांबे का उत्पादन किया जाता है। तीसरा स्थान जो है वो राजस्थान का है और राजस्थान का खेतड़ी जो है वो प्रमुख तांबा उत्पादक है और साथ ही साथ झुंझुनू और अलवर जिले में भी तांबे का उत्पादन किया जाता है। अब इन जिलों के अतिरिक्त जो प्रमुख तांबा उत्पादक हैं उनकी बात करें तो कर्नाटक और कर्नाटक के आपके चित्रदुर्ग और हासन जिला, यहाँ पर तांबे का उत्पादन होता है। और साथ ही साथ तमिलनाडु, तमिलनाडु के जो दक्षिण आर्काट जिला है यहाँ पर तांबे का उत्पादन होता है। अब हम अधात्विक खनिज की बात करते हैं। अभी तक हमने देखा था धात्विक खनिज के विषय में हमने पढ़ा और धात्विक खनिज में भी आ, कुछ जो लौह धातुएं हैं और कुछ अलौह खनिज हैं। मतलब जब हम लौह खनिज की बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि उसमें लोहे के अंश मिल रहे थे और जब हम अलौह खनिज की बात करते हैं तो वहाँ पर ऐसे खनिज जिनमें लोहे का बिल्कुल भी अंश नहीं मिलता है। और दूसरा हमने देखा अधात्विक खनिज। तो अब अधात्विक खनिज की जब हम बात करते हैं तो इसमें प्रमुख है आपका अभ्रक। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जिसमें धातु का अंश नहीं पाया जाता। अभ्रक जो है आ, हम ये देखेंगे इसमें स्वच्छता की मात्रा बहुत अधिक होती है। जब इनकी विशेषताओं की बात करेंगे तो आ, बहुत अधिक स्वच्छता का अंश होता है और ये साथ ही साथ ताप और ध्वनि दोनों का ही कुचालक है।
ये किन चट्टानों में मिलता है? तो ये हमें परतदार चट्टानों में पाया जाता है। परतदार के साथ जो कायांतरित हो चुकी हैं चट्टानें, तो कायांतरित चट्टानों में ये हमें अभ्रक मिलता है। और इसकी एक अन्य विशेषता है कि ये परतों में मिलता है और परतदार होने के साथ-साथ हल्की और चमकीली जो है खनिज ये होती है। अब विश्व में हम बात करें तो भारत विश्व का जो है लगभग 60% उत्पादन भारत में किया जाता है। अभ्रक के उत्पादन के हिसाब से हम देखते हैं कि भारत एक धनी राज्य है। पूरे विश्व का लगभग 60% जो है वो अकेले भारत उत्पादित करता है। अब यहाँ पर हमें अभ्रक की जब हम क्वालिटी देखें या उसके प्रकार देखें क्वालिटी के हिसाब से, तो तीन प्रकार के अभ्रक हमें भारत में मिलते हैं। पहला है आपका मस्कोवाइट, दूसरा है आपका फ्लोगोपाइट और तीसरा है बायोटाइट। ये तीन प्रकार के अभ्रक जो हैं वो भारत में हमें मिलते हैं। अभ्रक का जो उपयोग है वो विद्युत उपकरणों में तो इसका प्रयोग किया ही जाता है और साथ ही साथ रंग रोगन के कार्य में और चिकनाई वाले जो तेल हैं वो बनाने में और साथ ही दवाइयाँ आदि बनाने में भी अभ्रक का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करते हैं कोयले की। कोयला जो है आ, ये प्रमुख आपका ऊर्जा का सोर्स है और हमने पहले भी जब वितरण देखा था हमने खनिजों का, तो हमने देखा था ये एक जीवाश्म ईंधन है, ऐसा ईंधन जिसमें हमें जीवों के अवशेष जो हैं वो मिलते हैं। शक्ति और ऊर्जा का हम कहें कि महत्वपूर्ण स्रोत है हमारा कोयला जो है। पहले ये सिर्फ घरेलू उपयोग में किया जा उपयोग में लाया जाता था और लगभग 18वीं सदी के बाद हम देखते हैं कि जैसे ही भाप के इंजन का आविष्कार हुआ तो इसका प्रयोग जो है वो बहुत अधिक मात्रा में बढ़ गया और जैसे रेल यान है और जल यान है, इन सभी में ऊर्जा के सोर्स के रूप में कोयले का जो प्रयोग है वो किया जाने लगा। अब इन सभी के आविष्कार के बाद या इन सभी में कोयले का जब उपयोग किया जाने लगा तो ये एक महत्वपूर्ण ईंधन के रूप में प्रयोग होने लगा। अब हम देखते हैं कि जो भाप के इंजन का आविष्कार हुआ, इस भाप के इंजन के आविष्कार के बाद जो कारखाने हैं रेलों में, जलयान में, ये सभी में ईंधन के रूप में कोयला जो है वो प्रयोग होने लगा। और जिस प्रकार हमारे जीवन के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, हम ये कह सकते हैं कि उद्योगों के लिए भी कोयला जो है वो उतना ही जीवन के बराबर उपयोगी होता है और विशेषकर तो लौह इस्पात उद्योग के लिए। लौह इस्पात उद्योग की हम कल्पना ही नहीं कर सकते कोयले के बिना। तो इसीलिए इसे उद्योगों की रोटी की भी संज्ञा दी जाती है।